तो दोस्तों आपकी उम्र 18 साल या उससे ज़्यादा हो चुकी है और अभी तक आपने अपना driving licence apply नहीं किया है दोस्तों, तो आप ऑनलाइन ही अपना driving licence apply कर सकते हो। मैं यहाँ पर आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि आपको कैसे driving licence के लिए अप्लाई करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप पहली बार मेरी चैनल देख रहे हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि ऐसे वीडियो सबसे पहले आपको मिले। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र में गूगल को ओपन कर लेना है। यहाँ पर सर्च करना है सारथी परिवहन और यहाँ पर हमें परिवहन dot G O V dot in वाली वेबसाइट पर चले जाना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप सीधा इस पोर्टल पर आ सकते हो दोस्तों। अभी दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज में ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों हमें अपना स्टेट है उनको सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों इस पोर्टल पर आप आ जाओगे, इसको क्लोज़ कर देना है। अभी हमें driving licence apply करने के लिए सबसे पहले learning licence बनवाना होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाएगा अप्लाई फॉर लर्नर लाइसेंस, इसके ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों कुल सेवन स्टेप्स यहाँ पर दिखे दिए गए हैं, तो ये स्टेप्स हमें करने में आपको सब बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, सिर्फ यहाँ पर सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर जाना है। जिस आरटीओ से आप अपना लाइसेंस बनवाना चाहते हो आरटीओ यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आरटीओ सिलेक्ट करोगे नीचे सेंटर शो होगे, तो यहाँ पर आपका learning licence का एग्ज़ाम होगा दोस्तों। तो यहाँ पर जहाँ पर भी आप learning licence के लिए एग्ज़ाम के लिए जाने वाले हो तो सेंटर यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है, जो कंप्यूटर टेस्ट है उनका। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और नीचे जो कैप्चा शो हो रहा है कैप्चा यहाँ पर फिलअप कर देना है और जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जो मोबाइल नंबर डाला उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी यहाँ पर फिलअप करना है, कैप्चा डालना है और सबमिट ओटीपी पे क्लिक करना है। दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पर ओपन हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर स्टेट्स आ जाएगा, आरटीओ यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आना है, नीचे यहाँ पर नेम ऑफ एप्लीकेंट का फर्स्ट नेम यहाँ पर डाल देना है। एप्लीकेंट का मिडल नेम यानी कि जो उनके फादर या फिर हस्बैंड का फर्स्ट कैरेक्टर यहाँ पर डालना है, पूरा नेम नहीं आएगा दोस्तों। यहाँ पर हमें सरनेम फिलअप कर देना है। रिलेशन में अगर आप महिला है शादीशुदा तो हस्बैंड सिलेक्ट करना है, अदरवाइज फादर सिलेक्ट करना है। यहाँ पर फादर का फर्स्ट नेम फिलअप करना है और फादर के फादर का यहाँ पर फर्स्ट नेम फर्स्ट कैरेक्टर डालना है और सरनेम यहाँ पर डालना है। जिसे डाल दोगे तो यहाँ पर full name as per record कैसे शो होगा वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा दोस्तों। कैसे प्रिंट होकर आएगा वो जेंडर यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही डेट ऑफ बर्थ डालोगे आपका एज कितना है वो यहाँ पर आ जाएगा।
प्लेस ऑफ बर्थ डालना चाहो तो यहाँ पर आप डाल सकते हो दोस्तों। उसके बाद जिस कंट्री में आपका बर्थ हुआ है तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। क्वालिफिकेशन आपका कितना है, कितना तक, कहाँ तक पढ़े हो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है दोस्तों। ब्लड ग्रुप अगर आपको आपका पता है तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। लैंड लैंडलाइन नंबर है तो यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। ईमेल आईडी कंपलसरी नहीं है, अगर है तो यहाँ पर आप डाल सकते हो दोस्तों। उसके बाद एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आ जाएगा जो हमने डाला हुआ था। उनके अलावा कोई और नंबर, इमरजेंसी नंबर आप डालना चाहो तो यहाँ पर डाल सकते हो। आइडेंटिटी मार्क अगर आपका कोई है तो यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आना है। नीचे यहाँ पर एड्रेस डिटेल्स को फिलअप करना है। एड्रेस में यहाँ पर सबसे पहले स्टेट को सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपना तहसील हो तहसील सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको अपना विलेज टाउन जो भी हो यहाँ से सिलेक्ट करके अपना पूरा एड्रेस हो यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है दोस्तों। यहाँ पर हाउस नेम डालना है, स्ट्रीट नेम यहाँ पर डालना है, लैंडमार्क डालना है और पिन कोड फिलअप कर देना है। अभी दोस्तों आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वही परमानेंट एड्रेस है, तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो पूरा एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। अगर वो नहीं है तो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इस जगह पर आप कब से रह रहे हो तो यहाँ पर साल और महीना लिखना होगा आपको। उसके बाद नीचे आना है। नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको लाइसेंस किसका बनवाना है, तो यहाँ पर जो पहला है कि वो है motorcycle without gear, M C W O G है, मतलब वो scooty का लाइसेंस है। अगर आप वो बनवाना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करना है, ओके। और यहाँ पर जो एरो शो हो रहा है एरो पे क्लिक करना है, ठीक है। और अगर मोटरसाइकिल विथ गियर है, विथ गियर वाला, तो यहाँ पर आपको एम सी डब्ल्यू जी वाला ऑप्शन सिलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। अगर कार है तो एल एम वी सिलेक्ट करना है, ठीक है। हमें scooty का लाइसेंस बनवाना है तो हम वो सिलेक्ट करेंगे। अभी हमें सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म यहाँ पर सबमिट करना होगा। इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों तो यहाँ पर नो पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे यस करना है। उसके बाद जो सारे ऑप्शन है उन पर नो कर देना है अगर आप बिल्कुल स्वस्थ है तो। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, सबमिट पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। दोस्तों सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा यहाँ पर। अभी दोस्तों अगर आप ऑर्गन अपने डोनेट करना चाहते हो तो यहाँ पर यस पे क्लिक करना है, अदरवाइज नो पे क्लिक कर देना है। और कैप्चा यहाँ पर जो शो हो रहा है वो कैप्चा फिलअप कर देना है, सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे एप्लीकेशन वो आपका क्रिएट हो जाएगा, ओके करना है, एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों। अभी दोस्तों आगे का प्रोसेस कैसे करना है, यहाँ पर हमें age proof and address proof को अपलोड करना होगा। कैसे अपलोड करना है दोस्तों वो भी बताता हूँ। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना application number, date of birth show हो जाएगा। यहाँ पर सिर्फ आपको कैप्चा फिलअप कर देना है और नीचे सबमिट पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे हम दोस्तों। यहाँ पर हमें नीचे आ जाना है।
नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर कुछ स्टेप्स शो होंगे। फिल एप्लीकेशन डिटेल्स हो चुकी है दोस्तों। उसके बाद हमें अपलोड करना है यहाँ पर डिटेल्स डॉक्यूमेंट्स, तो प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर फिर से हमें ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के लिए डॉक्यूमेंट्स में आना है, यहाँ पर एज प्रूफ सिलेक्ट करना है। एज प्रूफ सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ पर जो भी शो हो रहा है जो डॉक्यूमेंट्स, उनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट है आपको अपलोड करना होगा। तो हम यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि पासपोर्ट, लर्नर लाइसेंस है, उसके बाद और भी कोई डॉक्यूमेंट्स है। यहाँ पर ब्राउज वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। जो आपका फाइल है वो जेपीजी, जेपीजी या फिर पीडीएफ होना चाहिए, ठीक दोस्तों। तो यहाँ पर हम फाइल सिलेक्ट कर लेंगे, अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। याद रहे 500 kb से ज़्यादा का साइज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद कंफर्म करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। उसी तरीके से दोनों डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर फिर से कैप्चा फिलअप कर देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर फिर से क्लिक करना है। यहाँ पर फिर से हमें नीचे स्क्रॉल करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं, अभी फोटो एंड सिग्नेचर को अपलोड करना है हमें दोस्तों। यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। फोटो एंड सिग्नेचर वाला ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। याद रहे दोस्तों, फोटो एंड सिग्नेचर आपका 20 kb से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। साइज़ कैसे रिड्यूस करना है उसका वीडियो भी मैंने बताया है दोस्तों। ब्राउज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, फ़ोटो जहाँ पर भी आपने रखा है फ़ोटो सिलेक्ट कर लो। उसी तरह से यहाँ पर अपलोड सिग्नेचर में सिग्नेचर को अपलोड कर देना है दोस्तों। ओके, उसके बाद upload and view files and documents पे क्लिक करना है। व्यू फाइल्स करोगे तो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। नीचे स्क्रॉल करना है, सेव फोटो एंड सिग्नेचर पे क्लिक करना है। तो दोस्तों देखो इंसर्टेड सक्सेसफुली आ चुका है। अभी नीचे यहाँ पर जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन है इनके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फिर से कैप्चा फिलअप कर देना है, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अभी learning licence का स्लॉट बुक यहाँ पर करना है तो प्रोसीड वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे प्रोसीड टू बुक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर एक कैलेंडर शो होगा, जो ग्रीन डेट्स है वो सारी अवेलेबल डेट्स है, तो यहाँ पर आपको उनमें से कोई भी एक डेट को सिलेक्ट कर लेना है दोस्तों। उसके बाद जो स्लॉट है वो यहाँ पर राइट साइड पे डेट आपको आवर वाइज शो हो गए, तो इस यहाँ पर जो भी आपका सुटेबल टाइम हो वो सिलेक्ट कर लो। बुक स्लॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों एक सिक्योरिटी कोड भेजा जाएगा, जो मोबाइल नंबर हमने शुरुआत में डाला हुआ था एप्लीकेशन में, तो उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद सबमिट करोगे तो स्लॉट बुक है हमारा हो जाएगा दोस्तों। अभी दोस्तों यहाँ पर हम डाउनलोड नहीं करेंगे, मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा कि कैसे सारे डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड करने हैं। यहाँ पर हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर दोस्तों आ जाएगा, फिर से कैप्चा डालना है, सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अभी दोस्तों लास्ट ऑप्शन है यहाँ पर fee payment, हमें फ़ी का पेमेंट यहाँ पर करना होगा, प्रोसीड पे क्लिक करना है। अभी दोस्तों यहाँ पर हम पेमेंट पोर्टल पर आ जाएंगे। पेमेंट करने के लिए यहाँ पर हमें नीचे आना है, S B I E पे सिलेक्ट करना है, कैप्चा यहाँ पर फिलअप कर देना है और नीचे पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों यहाँ पर हमें I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। पेमेंट में debit card, credit card, internet banking, UPI wallet, SBI branch से भी आप पेमेंट कर सकते हो। दोस्तों हम यूपीआई वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर भी दो ऑप्शन है, आप क्यूआर कोड से भी कर सकते हो या फिर यूपीआई आईडी डाल के भी पेमेंट कर सकते हो। हम यहाँ पर दोस्तों यूपीआई आईडी फिलअप करेंगे, वैलिडेट यूपीआई आईडी पे क्लिक करेंगे और पे नाउ वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे काउंटिंग यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों और आपको पेमेंट कर देना है अप्रूव अपने यूपीआई में। जैसे आप पेमेंट को अप्रूव कर देते हो तो यहाँ पर आपको पेमेंट सक्सेस का ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों। Click here for print receipt वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको और यहाँ पर नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर सीधा आप होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सीधा आप होम वाले पेज पर आ जाओगे। अभी हमें डॉक्यूमेंट सारे जो डाउनलोड करने हैं तो यहाँ पर हमें प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है दोस्तों। एप्लीकेशन नंबर जो जनरेट हुआ था वो यहाँ पर डालना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिलअप कर देना है, सबमिट ओटीपी पे क्लिक करना है, रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी यहाँ पर फिलअप कर देना है दोस्तों और ओटीपी डालने के बाद सबमिट ओटीपी पे क्लिक करना है। अभी दोस्तों सारे फॉर्म्स है वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, एक एक करके आपको सारे फॉर्म्स है उनको डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है यहाँ से। उसके बाद प्रिंट एक्नॉलेजमेंट फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्लॉट जो एक्नॉलेजमेंट है, स्लॉट का स्लिप है वो भी करना है और प्रिंट यहाँ पर सॉरी यहाँ पर फ़ी का पेमेंट है जो हमने किया था उनका भी प्रिंट ले लेना है दोस्तों, ठीक है, पेमेंट रिसिप्ट। तो दोस्तों इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं, जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए हुए थे वो भी साथ में लेकर जाना है। आप जब कंप्यूटर एग्ज़ाम के लिए जाओ दोस्तों, आपका डॉक्यूमेंट्स है वो वेरीफाई होगा, उसके बाद आपका एग्ज़ाम टेस्ट होगा। एग्ज़ाम में अगर आप पास हो जाते हो तो learning licence आपको तुरंत ही दे दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये था learning licence का प्रोसेस। उसके बाद दोस्तों एक महीने बाद आपको ड्राइविंग टेस्ट देना है, उसके लिए slot booking करना है ड्राइविंग टेस्ट का, और slot booking करने के बाद आपको उस डेट को अपना ड्राइविंग टेस्ट देना है। और जैसे ड्राइविंग टेस्ट में आप पास हो जाते हो दोस्तों तो आपको अपना learning licence वहाँ पर जमा करवा देना है और न्यू लाइसेंस जो पक्का लाइसेंस है वो आपके घर तक बाय पोस्ट है वो पहुँचा दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोसेस learning licence से लेकर driving licence तक का पक्का। तो दोस्तों Video अच्छा लगा है तो इस Video को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।